तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि अगर आप लोगों ने Groww app में या फिर किसी भी ट्रेडिंग ऐप में mutual fund में इन्वेस्ट किया था और वो उसका ऑर्डर कैंसिल हो गया है या फिर रिजेक्ट हो गया है तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, इस वीडियो में मैं आप लोग को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का एक और शानदार वीडियो में। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, आप लोगों ने Groww app में शायद से इन्वेस्टिंग किया होगा एसआईपी के थ्रू या फिर किसी भी अन्य ट्रेडिंग ऐप में किया होगा, तो उसका Solution एक ही है और उसका देखिए एक रीज़न है रिजेक्ट होने का, जो कि मैं आप लोग को यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग एक आ, सेलर और बायर के बीच का जो कनेक्शन होता है इसे हम लोग को समझना पड़ेगा। तो अगर आप लोग यहाँ पर एसआईपी के थ्रू जब आप लोग इन्वेस्ट करते हो mutual fund में, तो आप लोग यहाँ पर देखते होंगे कि आप लोग यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है एसआईपी विद हंड्रेड, ठीक है। तो आप जिस कंपनी में इन्वेस्ट यहाँ पर कर रहे हैं आप हंड्रेड रुपीज़, वो देखिए कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है। अगर मान लीजिए आप किसी बैंकिंग कंपनी में अगर आप एसआईपी कर रहे हैं, जैसे आईसीआईसीआई बैंक या फिर एक्सिस बैंक, स्टेट बैंक, चाहे जो भी बैंक हो, अगर इन सभी बैंकों में अगर आप एसआईपी में इन्वेस्ट करेंगे तो शायद से 95% चांस है कि आप लोगों का जो mutual fund में जो इन्वेस्टमेंट है, एसआईपी है, वो रिजेक्ट नहीं होगा और आप लोगों का पैसा जो है प्रॉब्लम में नहीं फंसेगा, ठीक। लेकिन अगर आप लोगों ने किसी दूसरी कंपनीज में, जैसे बहुत सारी कंपनियां हैं, जैसे स्मॉल हो गया, स्मॉल कंपनियां जो हैं, ठीक है, उनमें अगर आप लोग इन्वेस्ट करते हो, दूसरे भाषा में कहें तो जो जैसे पेनी स्टॉक होता है उसी तरीके से अगर कंपनी में अगर आप इन्वेस्ट करते हो तो वहाँ पर आप लोग को रिजेक्शन के चांसेस मिल जाते हैं। क्योंकि जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो आप केवल इन्वेस्ट नहीं करते हैं, उस कंपनी में आप पार्टनरशिप खरीदते हैं हंड्रेड रुपीज़ में। तो अगर आप लोगों को मान लीजिए वहाँ पर अवेलेबल है शेयर्स बाई करने के लिए, तो मान लीजिए आप लोगों का एसआईपी जो है रिजेक्ट नहीं होता है। लेकिन अगर आप लोगों का शेयर आप लोग को नहीं मिलता है तो वहाँ पर प्रॉब्लम हो जाता है रिजेक्शन का, जिसकी वजह से आप लोगों का जो एसआईपी है रिजेक्ट हो जाता है। लेकिन अब यहाँ पर बात आता है कि जो आप लोग का रिजेक्ट हुआ है, ठीक है, वो आप लोगों को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो देखिए वो हंड्रेड परसेंट है कि वो आप लोगों को मिलेगा। मे बी दो दिन तीन दिन तक टाइम लग सकता है, क्योंकि देखिए जितने भी एप्लीकेशन हैं, जैसे Groww app है या फिर कोई भी ट्रेडिंग ऐप है, तो ये देखिए मीडिएटर का काम करता है। कंपनीज एंड जो थर्ड पर्सन यानी कि जो आप हैं और कंपनीज के बीच में ब्रोकरिंग का काम करता है। तो ये आपसे पेमेंट लेता है, then companies का शेयर खरीद करके आपके नाम से होल्ड करता है, ठीक। तो इसमें में भी थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन आप लोगों का जो पेमेंट है, पेमेंट हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा आप लोगों को। मे बी दो से तीन दिन लग सकता है इसमें। अगर नहीं मिलता है तो आप लोग कस्टमर केयर सपोर्ट में कॉल करें और आपका जो भी रेफरेंस आईडी डिटेल्स होगा उसके साथ कॉल करें और आप लोगों का जो हेल्प पूरी तरीके से की जाएगी। तो इस वीडियो में यहीं तक, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।